Hello एवरीवन, जय हिंद। क्या आप GSTR 2A को और Purchase register को रिकंसाइल करना चाहते हैं? तो इस वीडियो में हम GSTR 2A और Purchase register को रिकंसाइल करने का एक Method देखेंगे जो कि 100% Practical है। तो इस वीडियो में GSTR 2A reconcile करने का हम जो Method देखने वाले उसके Features क्या क्या है ये हम देखते हैं। सबसे पहला है कि आपको GSTR 2A reconcile करने के लिए किसी भी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है, आप Excel के अंदर GSTR 2A का Reconciliation कर सकते हैं। सेकंड है लार्ज डेटा, मतलब आपका डेटा कितना भी बड़ा हो आप इस Method से GSTR 2A का Reconciliation कम समय में कर सकते हैं। अगर मैं मेरी कंपनी की बात करूं तो मेरे कंपनी का जो Purchase का टर्नओवर है वो लगभग 600 CR है, उसका पूरा Reconciliation हम इस Method से करते हैं। और तीसरा है ऐड अनदर डेटा, मतलब क्या होता है, बहुत सारे लोग पाइवट टेबल में Reconciliation करते हैं, लेकिन उसका ड्रॉबैक ये है, मान लीजिए अभी आपने 4 मंथ का GSTR 2A reconcile किया है और आप आगे के मंथ ऐड करना चाहते हैं, तो उस Reconciliation में अगर आपके पास GSTR 2A का डेटा बढ़ जाता है या फिर Purchase register का डेटा बढ़ जाता है तो ऐड करना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन आज हम जो Method देखने वाले हैं उसमें आप इजीली डेटा को ऐड कर सकते हैं। मतलब मान लीजिए आपका GSTR 2A update हुआ है और उसमें Invoice ऐड हुई है या फिर आपका Purchase register में Invoice ऐड हुई है, तो आप इसमें डेटा को ऐड कर सकते हैं। मतलब एक बार आप जो GSTR 2A का Reconciliation करेंगे वो आपको बार बार यूज होगा। अभी हम देखते हैं what is GSTR 2A, मतलब GSTR 2A क्या है। तो यहाँ पर देखिए, GSTR 2A is a purchase related dynamic tax return that is automatically generated for each business by the GST portal. When a seller files GSTR 1, the information is captured in GSTR 2A. मतलब GSTR 2A में हमारा Purchase का डेटा होता है और वो डेटा ऑटोमेटिक आता है। वो ऑटोमेटिक कहां से आता है? तो हमने जिनसे Purchase किया है वो हमारे वेंडर है या फिर सप्लायर है, वो अपने GSTR 1 में उनका जब सेल्स का डेटा डालते हैं तो वही डेटा हमारे GSTR 2A में ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट होता है। मतलब उनका जो सेल्स है वो हमारा Purchase है, तो वो जो GSTR 1 में डेटा डालेंगे वही हमारे GSTR 2A में ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट होगा। अभी हम देखते हैं why it is important to reconcile GSTR 2A, मतलब GSTR 2A reconcile करना क्यों जरूरी है। सबसे पहला है, under new GST return the tax payer will only be able to claim ITC if the particular invoice is present in the GSTR 2A और सप्लायर्स डेटा। मतलब Purchase पे जो हम ITC claim करते हैं वो तभी एलिजिबल है अगर वो GSTR 2A में रिफ्लेक्ट हुआ है। मतलब हमारा सप्लायर यानी वेंडर है उसने अपने GSTR 1 में डेटा डाला है और हमारे GSTR 2A में वो ऑटोमेटिक रिफ्लेक्ट हुआ है, तभी हम जो ITC लेते हैं वो एलिजिबल है। और अगर वो Purchase Invoice GSTR 2A में रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है तो हम उसका ITC ले नहीं सकते। अगर आपने लिया है तो आपको वो रिवर्स करना पड़ेगा।
सेकंड है, sometime it happens that the vendor has declared his GST liability and credit has not been availed by the purchaser in his GST return. मतलब बहुत बार हमारे GSTR 2A में Invoice रिफ्लेक्ट होता है, लेकिन हम उसका आईटीसी क्लेम नहीं करते, क्योंकि बहुत बार हमें Invoice मिलता नहीं है, या फिर हम भूल जाते हैं, या फिर हमसे वो मिस हो जाता है। तो जब आप GSTR 2A का Reconciliation करेंगे तो आपको वो Invoice वहां पर शो हो जाएगा, फिर आप उसका आईटीसी क्लेम कर सकते हैं। और तीसरा है टू अवॉइड एनी डुप्लीकेशन, मतलब बहुत बार जो Purchase Invoice होता है वो हमारे पास डबल अकाउंट हो जाता है और हम उसका जो आईटीसी होता है वो भी डबल क्लेम करते हैं। लेकिन जब भी हम GSTR 2A का Reconciliation करेंगे तो हमें पता चल जाता है कि कौन सा Invoice डबल अकाउंट हुआ है और जो डुप्लीकेशन होता है उसको हम अवॉइड कर सकते हैं। अभी हम Practical में GSTR 2A का Reconciliation करते हैं तो यहाँ पर देखिए हमारे पास एक रिको का फॉर्मेट है जिसको आप Excel में बना सकते हैं या फिर इसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इसको Download भी कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने पूरे साल का GSTR 2A को Download किया है और उसको इस तरह से कस्टमाइज किया है। मतलब देखिए invoice number, invoice date, GST number, type, मतलब क्रेडिट नोट है, डेबिट नोट है या फिर रेगुलर Invoice है। अगर क्रेडिट नोट है तो इसकी वैल्यू मैंने माइनस में लिखी है, क्योंकि क्रेडिट नोट का जो आईटीसी होता है वो हमारे Invoice से माइनस होता है। उसके बाद यहाँ पर नेम है, टैक्सेबल, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और टोटल। तो आप ही पूरे साल का GSTR 2A या फिर आप जितने भी मंथ का रिको करना चाहते हैं उतने मंथ का Download कीजिए और इस तरह से कस्टमाइज कीजिए। अगर आपको नहीं पता है कि GSTR 2A कैसे Download करना है तो इसका भी हमने एक वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर आप प्लेलिस्ट में जाकर इसको चेक कर सकते हैं। अगर आप GSTR 2A के जगह पर GSTR 2B को अपने Purchase register के साथ रिकंसाइल करना चाहते हैं तो यहाँ पर 2A के जगह पर GSTR 2B का डेटा लीजिए और बाकी मेथड सेम ही है। उसके बाद यहाँ पर Purchase register है, मतलब जो भी हमारा परचेस का डेटा है उसको पूरे साल को मैंने यहाँ पर Excel में एक्सपोर्ट किया है। इसका भी फॉर्मेट सेम है, invoice number, invoice date, GST number, type, regular credit note, उसके बाद नेम, यहाँ पर टैक्सेबल, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और टोटल। अभी हम सबसे पहले GSTR 2A को रिकंसाइल करते हैं तो उसके लिए यहाँ पर टैक्सेबल के पहले आपको एक कॉलम को इंसर्ट करना है। मैं यहाँ पर इंसर्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ concatenate, C O N C A T E N A T E, और यहाँ पर मैं Concatenate का फॉर्मूला लगाता हूँ is equal to C O N C A. जैसे यहाँ पर Concatenate आ जाएगा मैं टैब प्रेस करूंगा। उसके बाद हमें पहले जीएसटी नंबर को सिलेक्ट करना है, कॉमा, बाद में Invoice नंबर को सिलेक्ट करना है, ब्रैकेट क्लोज, इंटर।
अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर सबसे पहले जीएसटी नंबर है और उसके बाद Invoice नंबर है। मतलब हमारा जीएसटी नंबर और Invoice नंबर यहाँ पर कंबाइन हो चुका है और ये एक यूनिक आईडी है। मैं इसको यूनिक रेफरेंस आईडी इसलिए बोलता हूँ क्योंकि इस तरह से कहीं भी डुप्लीकेट नहीं होगा। क्योंकि देखिए, एक जीएसटी नंबर के कभी भी दो Invoice हो नहीं सकते, क्योंकि जीएसटी पोर्टल कभी भी अलाउ नहीं करता कि सेम फाइनेंशियल ईयर में आप डुप्लीकेट Invoice को अपलोड करें। तो मैं इसको कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और पूरा नीचे आके इस कॉलम में पेस्ट कर देता हूँ। तो देखिए, हर एक अलग अलग Invoice के लिए हमारे पास रेफरेंस आईडी बन चुका है और ये यूनिक है, मतलब कहां पर भी ये डुप्लीकेट नहीं होगा।
लेकिन बहुत बार एक प्रॉब्लम होता है कि जब भी हम GSTR 2A को Download करते हैं तो एक ही Invoice में दो Tax rate होते हैं। मतलब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने GSTR 2A को Download किया है और यहाँ पर एक Invoice है 1006, 1006 और ये एक ही Invoice है, लेकिन इसके Tax rate देखेंगे तो दो है, 18% एंड 12%। इसकी वजह से ये दो लाइन में रिफ्लेक्ट हुआ है। तो इस केस में हमारे पास एक डुप्लीकेट रेफरेंस आईडी क्रिएट हो जाएगा। अभी इसको कैसे सॉल्व करना है, आपका जो Purchase register है, जो आप किसी भी सॉफ्टवेयर से, मतलब टैली, एसएपी, उससे आप एक्सपोर्ट करते हैं, अगर उसमें इस तरह से अलग अलग रो में Invoice है तो इस केस में आप जीएसटी नंबर, उसके बाद Tax rate और उसके बाद Invoice नंबर, इस पर Concatenate लगा सकते हैं। लेकिन आपके Purchase register में ये एक ही Invoice है तो उस केस में आपको पाइवट टेबल यूज करना पड़ेगा। जैसा कि देखिए, मैं यहाँ पर Invoice नंबर से लेकर Invoice वैल्यू तक इसको कॉपी कर देता हूं और यहाँ पर ऊपर पेस्ट कर देता हूं। उसके बाद मैं यहाँ पर जाता हूं और यहाँ पर आईजीएसटी से सेस तक इसको कॉपी कर देता हूं और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूं। उसके बाद मैं ये नीचे वाला जो रो है इसको डिलीट कर देता हूं। अभी यहाँ पर हमें इस टोटल को और बैंक रो को डिलीट करना है। इसके लिए मैं यहाँ पर फिल्टर लगाता हूँ, पूरा सिलेक्ट करके मैं कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस करता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर रेट पर फिल्टर को ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर मैं सिर्फ डैश और ब्लैंक सिलेक्ट करता हूँ और ओके। अभी देखिए जो भी ब्लैंक है और जो भी टोटल है वो यहाँ पर सिलेक्ट हो चुके हैं। अभी मैं यहाँ से इनको सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर सिर्फ विजिबल सेल को सिलेक्ट करने के लिए मैं अल्ट सेमीकोलन प्रेस करता हूँ। उसके बाद कंट्रोल माइनस और उसके बाद फिल्टर को हटाने के लिए मैं अल्ट ए सी प्रेस करता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर हमारे सिर्फ Invoice है। अभी यहाँ पर 1006, 1006 इनको एक कैसे करना है तो मैं इस पूरे डेटा को सिलेक्ट कर देता हूं। उसके बाद यहाँ पर इंसर्ट पे जाता हूं, उसके बाद यहाँ पर पाइवट टेबल, यहाँ पर ओके। उसके बाद यहाँ पर Invoice नंबर को मैं रो में डाल देता हूं। उसके बाद Invoice डेट, अभी सबसे पहले मैं यहाँ पर राइट क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर पाइवट टेबल ऑप्शन, यहाँ पर डिस्प्ले और यहाँ पर क्लासिक और ओके। उसके बाद यहाँ पर जो टोटल है उसको हटाने के लिए मैं यहाँ पर डिजाइन टैब में जाता हूँ और यहाँ पर SUBTOTAL और यहाँ पर do not show SUBTOTAL. अभी देखिए यहाँ पर INVOICE नंबर है, INVOICE डेट है। उसके बाद मैं यहाँ पर जीएसटी नंबर को रोज में डाल देता हूँ, उसके बाद नेम, उसके बाद INVOICE टाइप, उसके बाद टैक्सेबल को मैं वैल्यूज में डाल देता हूँ, उसके बाद आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और उसके बाद मैं लास्ट में यहाँ पर INVOICE टोटल को यानी INVOICE वैल्यू को वैल्यूज में डाल देता हूँ। हमारा डेटा यहाँ पर रेडी हो चुका है। मैं यहाँ से इसको पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी यानी कॉपी कर देता हूँ और कंट्रोल अल्ट वी और वैल्यूज के लिए वी और इंटर। उसके बाद मैं ऊपर वाले रोज को डिलीट कर देता हूँ, कंट्रोल माइनस। उसके बाद यहाँ पर sum of taxable value, sum of IGST, sum of CGST, मैं इसको पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ और कंट्रोल एच प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर सम ऑफ लिखता हूँ, यहाँ पर रिप्लेस विथ में कुछ नहीं और रिप्लेस ऑल, ओके कट। देखिए यहाँ पर सम ऑफ हट चुका है। अभी यहाँ पर देखिए invoice number, invoice date, GST number, name, invoice type, taxable, IGST, CGST, SGST और टोटल। अभी इस डेटा को आप एज ए GSTR 2A यूज कर सकते हैं। अगर आपको पूरे साल का GSTR 2A Download करना है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, आप वहां पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं।
उसके बाद मैं Purchase register में जाता हूँ और यहाँ पर भी एक कॉलम को इंसर्ट कर देता हूँ। यहाँ पर concatenate is equal to concatenate tab, यहाँ पर GST number comma invoice number bracket close enter, और मैं इसको कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर पूरा नीचे पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं दोबारा GSTR 2A में आता हूँ। अभी मैं GSTR 2A को रिकंसिल कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए एज पर GSTR 2A मतलब ये जो अमाउंट है वो GSTR 2A में से आई है। मैं इस हेडिंग को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं और एक बार पेस्ट कर देता हूँ। अभी यहाँ पर एज पर GSTR 2A मैं यहाँ पर एज पर Purchase register लिखता हूँ और यहाँ पर मैं डिफरेंस निकालने वाला हूँ, इसलिए मैं यहाँ पर डिफरेंस लिखता हूँ और यहाँ पर मैं रिमार्क लिख देता हूँ और टैब प्रेस करता हूँ। अभी यहाँ पर एज पर Purchase register में मैं वीलुकअप यूज करूंगा और इस यूनिक रेफरेंस आईडी के बेस पर Purchase register में जो वैल्यू है उसको यहाँ पर मैं फाइंड आउट करूंगा। तो देखिए यहाँ पर टैक्सेबल के पहले सेल में मैं वीलुकअप यूज करता हूँ, is equal to V L tab उसके बाद है लुकअप वैल्यू। तो लुकअप वैल्यू में ये जो Concatenate है मतलब यूनिक रेफरेंस आईडी, इसके पूरे कॉलम को मैं यहाँ पर सिलेक्ट करूंगा और यहाँ पर इसको फ्रीज करने के लिए F4 प्रेस करूंगा। अगर आप फंक्शन यूज करते हैं तो फंक्शन F4। तो यहाँ पर देखिए डॉलर साइन लग चुका है, इसका मतलब ये जो हमारी रेंज है वो फिक्स हो चुकी है। उसके बाद कॉमा, उसके बाद यहाँ पर टेबल एरे, तो टेबल एरे हम Purchase register में जाएंगे और यहाँ पर Concatenate से लेकर हम यहाँ तक टोटल तक सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद इस पूरे टेबल को हम सिलेक्ट करेंगे। देखिए हमारा पूरा टेबल यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है, Concatenate से लेकर टैक्सेबल, आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी और टोटल। और यहाँ पर भी हम रेंज को फिक्स करने के लिए F4 प्रेस करेंगे, लेकिन सबसे पहले आप देख लीजिए यहाँ पर पहले से डॉलर साइन है या नहीं है। अगर है तो आपको यहाँ पर F4 प्रेस करने की जरूरत नहीं है। अभी यहाँ पर डॉलर साइन नहीं है इसलिए मैं यहाँ पर F4 प्रेस करता हूँ, कॉमा, उसके बाद एक कॉलम इंडेक्स नंबर, मतलब कौन से कॉलम में से हम वैल्यू को फाइंड आउट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर पहले कॉलम में Concatenate और टैक्सेबल जो है वो हमारे सेकंड कॉलम में है, इसलिए मैं यहाँ पर 2 प्रेस कर देता हूँ। उसके बाद कॉमा, एग्जैक्ट मैच के लिए 0, ब्रैकेट क्लोज और इंटर। अगर आपको वीलुकअप कैसे यूज करना है ये मालूम नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, बाद में आप वहां पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। उसके बाद मैं इसी टैक्सेबल को कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर टोटल तक इसको पेस्ट कर देता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर हमारा जो टैक्सेबल था वो सेकंड कॉलम में था, लेकिन आईजीएसटी वो थर्ड कॉलम में था। देखिए ये फर्स्ट 2, आईजीएसटी 3, 4, 5, 6। तो यहाँ पर हम कॉलम इंडेक्स नंबर को चेंज करेंगे। यहाँ पर 2 है, वहां पर हम 3 करेंगे, यहाँ पर भी 2 है, यहाँ पर हम 4 करेंगे, यहाँ पर हम 5 करेंगे और यहाँ पर हम 6 करेंगे। तो देखिए यहाँ पर जो फॉर्मूलाज है वो ठीक तरह से लग चुके हैं। उसके बाद हम यहाँ पर डिफरेंस निकालेंगे, मतलब एज पर GSTR 2A और एज पर Purchase register इसमें डिफरेंस क्या है। तो यहाँ पर टैक्सेबल में मैं इज इक्वल टू प्रेस करता हूँ और GSTR 2A का टैक्सेबल माइनस Purchase register का टैक्सेबल, इंटर, और इसको कॉपी करके मैं टोटल तक पेस्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर कोई भी गैप नहीं है। अभी मैं इस पूरे फॉर्मूला को कॉपी कर देता हूँ और पूरे टेबल में यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। अभी यहाँ पर देखिए हमारे जो ज्यादातर Invoice है वो यहाँ पर रिकंसाइल हो चुके हैं, मतलब यहाँ पर डिफरेंस है वो 0 0 आ चुका है। लेकिन आप यहाँ पर देखेंगे तो हैशटैग एन ए आ चुका है।
तो ये जो प्रॉब्लम आता है वो इसके वजह से आता है कि बहुत बार हम GSTR 2A के सारे Invoice को Purchase register में अकाउंट नहीं करते या फिर हम गलत अकाउंट करते हैं, मतलब Invoice नंबर गलत डालते या फिर जीएसटी नंबर गलत डालते हैं। तो आपको भी कुछ इनवॉइसेस में इस तरह से प्रॉब्लम आएगा, इसको कैसे सॉल्व करना है ये हम आगे देखेंगे। उसी तरह से हम अभी Purchase register में जाते हैं और यहाँ पर भी फॉर्मूला लगाते हैं। मैं इस हेडिंग को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर और एक बार पेस्ट कर देता हूँ। अभी यहाँ पर एज पर GSTR 2A और यहाँ पर डिफरेंस, और मैं यहाँ पर रिमार्क लिख देता हूँ और टैब प्रेस करता हूँ। उसके बाद यहाँ पर टैक्सेबल के पहले सेल में is equal to V L tab lookup value में मैं इस पूरे Concatenate को सिलेक्ट कर देता हूँ और एफ फोर प्रेस करता हूँ, कॉमा, उसके बाद टेबल अरे, तो टेबल अरे GSTR 2A में है तो मैं यहाँ से Concatenate से लेकर टोटल तक सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर एफ फोर प्रेस करता हूँ, कॉमा, उसके बाद कॉलम इंडेक्स नंबर, तो कॉलम इंडेक्स नंबर 2, कॉमा, एग्जैक्ट मैच के लिए 0, ब्रैकेट क्लोज, इंटर। और अभी मैं इसी को कॉपी करके यहाँ पर टोटल तक पेस्ट कर देता हूँ। अभी यहाँ पर पहले Invoice में हैशटैग एन ए आ चुका है, लेकिन हमें घबराने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ पर कॉलम इंडेक्स नंबर चेंज करता हूँ, यहाँ पर 3, यहाँ पर 4 कर देता हूँ, यहाँ पर 5 कर देता हूँ और यहाँ पर 6 कर देता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पर डिफरेंस लगाता हूँ, इज इक्वल टू Purchase का टैक्सेबल माइनस टू ए का टैक्सेबल, इंटर, और इसको कॉपी करके मैं पूरा पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं पूरे फॉर्मूला को सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और नीचे तक इसको पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। अभी यहाँ पर भी देखिए हमारे जो ज्यादातर Invoice है उनका Reconciliation हो चुका है। अभी हैशटैग एन ए है, इनको कैसे रिकंसाइल करना है ये हम देखते हैं। अभी हम यहाँ पर जो हैशटैग एन ए है इनको रिकंसाइल करते हैं। तो सबसे पहले हम GSTR 2A से स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले फिल्टर लगाता हूँ, मैं इस पूरे डेटा को सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट एल, अभी यहाँ पर सारे फिल्टर हट चुके हैं। मैं दोबारा यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट एल प्रेस करता हूँ, अभी देखिए सब जगह पर फिल्टर लग चुके हैं। अभी मैं यहाँ पर टोटल पे फिल्टर को ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर सर्च पर एच प्रेस करता हूँ और इंटर। अभी देखिए जो भी यहाँ पर हैशटैग वाले Invoice है वो सारे फिल्टर हो चुके हैं। अभी हम इनको रिकंसाइल करते हैं तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर ठाकुर एसोसिएट के दो Invoice है और सीताराम हार्डवेयर का एक Invoice है। आपके पास ये डेटा बड़ा हो सकता है, अभी मैंने यहाँ पर छोटा ही डेटा लिया है ताकि मैं जल्दी से आपको एक्सप्लेन कर सकूं। तो अभी सबसे पहले मैं ठाकुर के Invoice देखता हूँ, इसलिए मैं इसको कंट्रोल सी यानी कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर फिल्टर में सिर्फ इसको सर्च कर देता हूँ, इंटर।
अभी देखिए सिर्फ ठाकुर के Invoice यहाँ पर फिल्टर हो चुके हैं। अभी उसी तरह से मैं Purchase register में जाता हूँ और यहाँ पर सिर्फ ठाकुर के Invoice को फिल्टर कर देता हूँ। अभी यहाँ पर हमारा जो Invoice है वो जी डब्ल्यू जीरो वन और जो टैक्सेबल है वो सिक्स एट वन जीरो। तो यहाँ पर हम देखेंगे तो जी डब्ल्यू जीरो वन कहाँ पर भी नहीं है और सिक्स एट वन जीरो ये वैल्यू भी कहाँ पर भी नहीं है। मतलब ये जो Invoice है वो हमने हमारे Purchase register में अकाउंट ही नहीं किया है। ये GSTR 2A में तो आया है लेकिन हमारे Purchase register में हमने इसको बुक नहीं किया है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ नॉट अकाउंटेड इन बुक्स। आपको सिर्फ एक बार ये रिमार्क लिखना है और बाद में आप इसी को कॉपी करके नीचे पेस्ट करेंगे। तो हम दूसरा Invoice देखते हैं जी डब्ल्यू डबल जीरो एट और वन जीरो सिक्स जीरो। तो यहाँ पर देखिए जी डब्ल्यू जीरो एट है और यहाँ पर वन जीरो सिक्स जीरो, मतलब ये Invoice है, इसका जो Invoice नंबर है वो यहाँ पर हमने जो अकाउंट किया है वो जी डब्ल्यू जीरो एट है और GSTR 2A में जी डब्ल्यू डबल जीरो एट है। तो इस केस में आप GSTR 2A के Invoice नंबर को कॉपी करेंगे और यहाँ पर Purchase register में यहाँ पर पेस्ट करेंगे। अभी देखिए हमारा जो Invoice है वो यहाँ पर क्लियर हो चुका है। उसी तरह से यहाँ पर हम देखेंगे तो यहाँ पर भी हमारा Invoice क्लियर हो चुका है, मतलब जो डिफरेंस है वो जीरो जीरो है। तो इस तरह से अगर आपने Invoice नंबर या फिर जीएसटी नंबर को गलत अकाउंट किया है तो आप GSTR 2A के Invoice नंबर को या फिर जीएसटी नंबर को कॉपी करेंगे और यहाँ पर Purchase register में पेस्ट करेंगे। लेकिन कभी भी आपको यहाँ पर Purchase register का जो Invoice नंबर है वो GSTR 2A में पेस्ट नहीं करना है, क्योंकि हम जब नया GSTR 2A Download करते हैं और उसमें फाइंड आउट करना चाहते हैं कि कौन सी Invoice नहीं आई है तो उसको फाइंड आउट करने में प्रॉब्लम आता है। तो इसके लिए आप हमेशा GSTR 2A के Invoice नंबर को रेफर करेंगे। उसके बाद मैं यहाँ पर दूसरे जीएसटी नंबर को सिलेक्ट कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। अभी देखिए सीताराम हार्डवेयर, इसको मैं कॉपी कर देता हूँ कंट्रोल सी और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। अभी देखिए सीताराम हार्डवेयर के इतने बिल हैं और यहाँ पर देखेंगे तो इस Invoice में प्रॉब्लम है। तो हम यहाँ पर देखते हैं ये हमारा Invoice नंबर है और टैक्सेबल है वन वन टू सिक्स सेवन। तो यहाँ पर भी टैक्सेबल है वन वन टू सिक्स सेवन और इसमें प्रॉब्लम भी है, लेकिन हम Invoice नंबर देखेंगे तो लास्ट में नाइनटीन ट्वेंटी टू है और यहाँ पर ट्वेंटी ट्वेंटी वन है। तो हम इसको कॉपी कर देते हैं कंट्रोल सी और यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं। अभी देखिए यहाँ पर हमारा डिफरेंस जीरो आ चुका है और GSTR 2A में भी हमारा जो डिफरेंस है वो यहाँ पर जीरो जीरो आ चुका है। अभी मैं फिल्टर हटाने के लिए अल्ट ए सी प्रेस करता हूँ। अभी यहाँ पर देखिए जो भी सारे हैशटैग एन ए वाले Invoice थे वो यहाँ पर रिकंसाइल हो चुके हैं। अभी यहाँ पर देखिए यहाँ पर अमाउंट में गैप है two one eight zero, two one eight zero. तो यहाँ पर देखिए GSTR 2A में 6540, 6540 मतलब 6540 CGST है और 6540 SGST है। और Purchase register में हमने जो अकाउंट किया है वो 4360 और 4360। तो यहाँ पर हम जीएसटी मिसमैच लिखेंगे। आपको जो भी रिमार्क देना है आप जैसा समझ सकते हैं आप रिमार्क दे सकते हैं। मैं यहाँ पर जीएसटी मिसमैच लिखता हूँ और इसी को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और Purchase register में जाता हूँ और यहाँ पर जो गैप है वो सेम गैप है, मैं यहाँ पर भी पेस्ट कर देता हूँ। मतलब ये सेम Invoice है जिसके अमाउंट में गैप है। अभी GSTR 2A reconcile होने के बाद हम Purchase register में जाते हैं और यहाँ पर भी हम फिल्टर को अप्लाई करते हैं। मैं पूरे डेटा को सिलेक्ट कर देता हूँ और कंट्रोल शिफ्ट एल। उसके बाद मैं यहाँ पर टोटल पे फिल्टर को ओपन करता हूँ और यहाँ पर हैशटैग सर्च करता हूँ, इंटर। अभी देखिए इतने इनवॉइसेस में प्रॉब्लम है। तो सबसे पहला Invoice है शांति ट्रेडर्स का, तो मैं इसके जीएसटी नंबर को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर मैं इसको सर्च कर देता हूँ, कंट्रोल वी, इंटर। अभी हमारे पास शांति ट्रेडर्स के दो Invoice है, लेकिन हम दोनों देखेंगे तो दोनों यहाँ पर रिकंसाइल है। मतलब ये जो Invoice है उसको शांति ट्रेडर्स ने उसके जीएसटीआर 1 में अपलोड ही नहीं किया है। तो मैं यहाँ पर रिमार्क लिख देता हूँ, not uploaded in GSTR 2A। आपको जो भी रिमार्क देना है आप दे सकते हैं। मैं यहाँ पर not uploaded in GSTR 2A। उसके बाद सेकंड है वो है ठाकुर एसोसिएट। तो मैं इस जीएसटी नंबर को कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर सर्च कर देता हूँ। ठाकुर एसोसिएट के इतने सारे Invoice है और यहाँ पर सारे रिकंसाइल हो चुके हैं, मतलब ये भी सेम है। इसको ठाकुर एसोसिएट ने जीएसटीआर 1 में अपलोड नहीं किया है और ये क्रेडिट नोट है। तो इसके लिए मैं इसी रिमार्क को कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। और ये क्रेडिट नोट है इसलिए इसके आगे क्रेडिट नोट लिख देता हूँ ताकि हमें समझने में प्रॉब्लम ना हो। ब्रैकेट क्लोज, इंटर। उसके बाद ये जो दो Invoice है इनकी आप Invoice डेट देखिए 31 मार्च 2020, और हम ये जो रिकंसाइल कर रहे हैं वो 2021 का कर रहे हैं। मतलब ये जो दो Invoice है वो पिछले फाइनेंशियल ईयर की है। ये पिछले फाइनेंशियल ईयर में मतलब 1920 में ये मार्च की इनवॉइसेस है। शायद हमारे पास इसका जो Invoice है वो लेट आया होगा, इसलिए हमने इनको इस फाइनेंशियल ईयर में अकाउंट किया। लेकिन ये जो राघव ट्रांसपोर्ट है उसने उसी फाइनेंशियल ईयर के मार्च में इसको अपलोड किया रहेगा। तो आपको पिछले फाइनेंशियल ईयर का मतलब 1920 का GSTR 2A Download करना है और उसमें चेक करना है कि ये जो Invoice है वो अपीयरिंग है या नहीं है। तो मेरे केस में ये जो दोनों Invoice है वो पिछले फाइनेंशियल ईयर में मतलब 1920 में ये अपीयरिंग है। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ अपलोडेड इन 1920।
इंटर, और मैं इसी को कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद मैं सारे फिल्टर को हटा देता हूँ, अल्ट ए सी। अभी यहाँ पर देखिए हमारे जो सारे इनवॉइसेस है उनका Reconciliation यहाँ पर हो चुका है। पूरा डेटा रिकंसाइल होने के बाद हम एक बार चेक करेंगे कि हमारी टोटल मैच हो रही है या नहीं हो रही है। तो यहाँ पर Purchase register में मैं यहाँ पर टोटल पे ओपन कर देता हूँ और यहाँ पर जहाँ पर हैशटैग एन ए है इनको मैं हटा देता हूँ और ओके कर देता हूँ। उसी प्रकार से यहाँ पर जहाँ पर रिमार्क है उन सारे रिमार्क को मैं हटा देता हूँ और सिर्फ जो ब्लैंक है उनको सिलेक्ट कर देता हूँ। ओके, उसी प्रकार से मैं GSTR 2A में जाता हूँ और यहाँ पर टोटल में मैं फिल्टर को ओपन कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर हैशटैग एन ए है इनको मैं हटा देता हूँ और ओके कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर रिमार्क और यहाँ पर मैं सिर्फ ब्लैंक को सिलेक्ट कर देता हूँ। ओके, अभी हमने यहाँ पर टोटल करने के लिए SUBTOTAL का यूज किया है। अगर SUBTOTAL कैसे यूज करना है ये आपको मालूम नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में इसका वीडियो है, आप वहां पर जाके देख सकते हैं। तो यहाँ पर एज पर GSTR 2A है इसकी टोटल को मैं कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और Purchase register में जाता हूँ और यहाँ पर Purchase register का डेटा है और यहाँ पर GSTR 2A का, तो मैं GSTR 2A के ऊपर इसको स्पेशल पेस्ट कर देता हूँ, control alt V V enter. उसके बाद मैं वापस GSTR 2A में जाता हूँ और यहाँ पर Purchase register की टोटल को कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर Purchase register और यहाँ पर Purchase register के टोटल के ऊपर मैं यहाँ पर स्पेशल पेस्ट कर देता हूँ, control alt V V enter. उसके बाद मैं इन दोनों टोटल का डिफरेंस निकालता हूँ। यहाँ पर इज इक्वल टू ये टोटल माइनस ये टोटल, इंटर, और इसको कॉपी करके मैं पूरा पेस्ट कर देता हूँ। अभी यहाँ पर देखिए कोई भी डिफरेंस नहीं है, मतलब दोनों डेटा की जो टोटल है वो यहाँ पर मैच हो रही है। मैं इसको अभी डिलीट कर देता हूँ और फिल्टर को हटा देता हूँ, अल्ट ए सी, और यहाँ पर भी जाकर मैं अल्ट ए सी प्रेस करता हूँ। उसके बाद हम यहाँ पर Reconciliation प्रिपेयर करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मेरे पास एक फॉर्मेट है, आप इस तरह से फॉर्मेट को बना सकते हैं। इस Excel शीट को मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पर देखकर इसको बना सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर Purchase register है और यहाँ पर total ITC as per Purchase register अप्रैल 20 टू मार्च 21, और यहाँ पर हमारा टोटल आईटीसी है और यहाँ पर वो सारे रीजन है जिनके वजह से हमारे Purchase register में आईटीसी है लेकिन GSTR 2A में नहीं है। तो वो जो सारे रीजन है उनको मैंने यहाँ पर लिखा है। उसके बाद यहाँ पर GSTR 2A का डेटा है और यहाँ पर वो सारे रीजन है जिनके वजह से हमारे GSTR 2A में आईटीसी है लेकिन Purchase register में नहीं है, जैसे कि इनएलिजिबल आईटीसी है, नॉट अकाउंटेड इन बुक्स है, और यहाँ पर भी not uploaded in GSTR 2A, not uploaded in GSTR 2A credit note. इस तरह से मैंने यहाँ पर रीजन को टाइप किया है। आपके यहाँ पर अलग-अलग रीजन हो सकते हैं, आपके जो भी रीजन है आप यहाँ पर टाइप कर सकते हैं।
अभी मैं इस वैल्यूज को डिलीट कर देता हूँ। अभी यहाँ पर सबसे पहले है total ITC as per purchase register, तो मैं यहाँ पर Purchase register में जाता हूँ और यहाँ पर जो आईटीसी है एज पर Purchase register, यहाँ पर आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी, इसको मैं कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर रिको में आकर यहाँ पर मैं स्पेशल पेस्ट कर देता हूँ, control alt V V enter, और उसके बाद मैं इसका सम कर देता हूँ। अभी इसको कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी और यहाँ पर control alt V V enter. आप चाहे तो यहाँ पर टाइप भी कर सकते हैं। उसके बाद मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर है total ITC as per GSTR 2A, तो मैं यहाँ पर GSTR 2A में जाता हूँ और यहाँ पर एज पर GSTR 2A मैं आईजीएसटी, सीजीएसटी, एसजीएसटी इनको कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर आकर स्पेशल पेस्ट कर देता हूँ, control alt V V enter और यहाँ पर सम कर देता हूँ। उसके बाद इसको कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर control alt V V enter, उसके बाद मैं इसको डिलीट कर देता हूँ। अभी जो Purchase register का आईटीसी है वो हमें प्लस में लिखना है और यहाँ पर GSTR 2A का जो आईटीसी है वो माइनस करना है, इसलिए मैं इसको माइनस कर देता हूँ, माइनस इंटर। अभी देखिए यहाँ पर जो Purchase register का आईटीसी है उसकी टोटल है और यहाँ पर GSTR 2A का आईटीसी है उसकी टोटल है और दोनों में जो गैप है वो इतना है 35,728। उसके बाद ये डिफरेंस के जो रीजन है उनको मैं यहाँ पर प्लस माइनस कर देता हूँ। तो सबसे पहले मैं Purchase register में जाता हूँ, तो Purchase register और यहाँ पर मैं सबको अनसिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर अपलोडेड इन 1920 इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखिए इसकी जो आईटीसी की टोटल है वो 41,162 है, तो हम यहाँ पर 41,162 टाइप करेंगे। लेकिन मैं चाहता हूँ कि यहाँ पर हमारा जो रेफरेंस डेटा है वो भी हमारा सेव रहे, तो मैं यहाँ पर Purchase register में जाता हूँ और इस डेटा को पूरा कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर मैं एक न्यू वर्कशीट को क्रिएट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ और इस वर्कशीट को नाम देता हूँ रिकॉर्ड Purchase register. उसके बाद यहाँ पर GSTR 2A का और डिफरेंस के डेटा को मैं डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर टोटल के पहले मैं एक कॉलम को इंसर्ट कर देता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ टोटल टैक्स और यहाँ पर is equal to IGST plus CGST plus SGST enter और इसको कॉपी करके नीचे पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं सम लगाता हूँ is equal to sum tab, मैं इस रेंज को सिलेक्ट कर देता हूँ, ब्रैकेट क्लोज इंटर। अभी मैं इसका रेफरेंस वहां पर दूंगा, जैसा मैं रिको पे आता हूँ और यहाँ पर हम Purchase register के लिए जो भी रेफरेंस देंगे वो माइनस में देंगे और यहाँ पर GSTR 2A के लिए प्लस में देंगे, तो मैं यहाँ पर माइनस टाइप कर देता हूँ और यहाँ पर जाकर मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और इंटर कर देता हूँ। अभी यहाँ पर देखिए हमारी जो वैल्यू है वो यहाँ पर माइनस में आ चुकी है। उसके बाद दोबारा Purchase register और यहाँ पर मैं not uploaded in GSTR 2A इनको सिलेक्ट कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। अभी इसको मैं कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर रिकॉर्ड में जाकर यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर रिमार्क को कंट्रोल एक्स यानी कट कर देता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और इन सारे कॉलम को मैं डिलीट कर देता हूँ। और उसके बाद टोटल को कॉपी करके मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर जो टोटल टैक्स की हेडिंग है उसके साथ एक वैल्यू को कॉपी कर देता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर मैं सम लगाता हूँ is equal to sum tab और इस रेंज को सिलेक्ट कर देता हूँ, ब्रैकेट क्लोज, इंटर। आपके पास जितना भी बड़ा डेटा हो आपको ये फॉर्मूला पूरे डेटा पर अप्लाई करना है। उसके बाद मैं यहाँ पर रिको में आता हूँ और यहाँ पर not uploaded in GSTR 2A यहाँ पर मैं माइनस प्रेस करता हूँ और यहाँ पर जाकर मैं इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और इंटर। उसके बाद not uploaded in GSTR 2A credit note, तो मैं यहाँ पर जाकर इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। उसके बाद इसको कॉपी कर देता हूँ और मैं यहाँ पर उसको पेस्ट कर देता हूँ और उसी तरह से मैं इसको फॉर्मेटिंग करता हूँ। मैं रिमार्क को कट कर देता हूँ, कंट्रोल एक्स और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद इनको डिलीट कर देता हूँ। टोटल को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और टोटल टैक्स और एक वैल्यू को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर सम लगाता हूँ, टैब, इसको सिलेक्ट करके ब्रैकेट क्लोज, इंटर। उसके बाद रिको में आता हूँ और यहाँ पर माइनस लिखता हूँ और यहाँ पर जाकर इसको मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। अभी हमारी जो क्रेडिट नोट थी उसकी वैल्यू माइनस में थी, तो इसके लिए माइनस माइनस यहाँ पर प्लस हो चुका है। अभी देखिए इतना गैप है 5585। अभी मैं GSTR 2A में जाता हूँ और यहाँ पर मैं सिलेक्ट कर देता हूँ सबसे पहले not accounted in books, okay. मैं इस डेटा को सिलेक्ट कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर मैं एक न्यू वर्कशीट क्रिएट करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। उसके बाद मैं Purchase register और डिफरेंस इसके डेटा को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर एक कॉलम को इंसर्ट कर देता हूँ, यहाँ पर टोटल टैक्स और यहाँ पर is equal to IGST plus CGST plus SGST enter और यहाँ पर सम लगाता हूँ, is equal to sum tab, range को सिलेक्ट कर देता हूँ, ब्रैकेट क्लोज और इंटर। और यहाँ पर वर्कशीट को मैं नाम देता हूँ रिकॉर्ड 2A।
और यहाँ पर रिको में आता हूँ और यहाँ पर नॉट अकाउंटेड इन बुक्स, यहाँ पर मैं इज इक्वल टू प्रेस करता हूँ। आप 2A के डेटा में जब भी अमाउंट का रेफरेंस देंगे तो इज इक्वल टू प्रेस करके देंगे या फिर प्लस में यहाँ पर वैल्यू को टाइप करेंगे। यहाँ पर मैं रिकॉर्ड 2A में जाता हूँ, इसको सिलेक्ट कर देता हूँ और इंटर। उसके बाद लास्ट में हमारे पास है जीएसटी मिसमैच, तो मैं GSTR 2A में जाता हूँ और यहाँ पर जीएसटी मिसमैच को सिलेक्ट कर देता हूँ, ओके। अभी ये जो जीएसटी मिसमैच है वो आपको 2A में भी मिलेगा और Purchase register में भी मिलेगा। आपको एक ही वैल्यू को कॉपी करना है, आपको दो बार कॉपी नहीं करना है। अगर आप इसका रेफरेंस Purchase register में देते हैं तो माइनस में देना है और 2A में देते हैं तो प्लस में देना है। तो मैं यहाँ पर 2A में इसको कॉपी कर देता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पर 2A में जाकर इसको यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। अभी हमें यहाँ पर जो भी डिफरेंस वैल्यू है उसको सिर्फ कंसीडर करना है। तो यहाँ पर टोटल के पहले मैं इंसर्ट कर देता हूँ, यहाँ पर टोटल टैक्स और यहाँ पर is equal to IGST plus CGST plus SGST enter, और यहाँ पर सम लगाता हूँ, is equal to sum tab, इसको सिलेक्ट कर देता हूँ, ब्रैकेट क्लोज इंटर, और यहाँ पर रिको में आकर मैं यहाँ पर इज इक्वल टू प्रेस करता हूँ और यहाँ पर जाकर इसका रेफरेंस देता हूँ, इंटर। अभी देखिए हमारे जो सारे रीजन थे जिनके वजह से मिसमैच आ रहा था उनको हमने यहाँ पर सॉल्व कर लिया है और हमारा जो डिफरेंस है वो यहाँ पर जीरो है, मतलब हमारा Reconciliation कंप्लीट हो चुका है। तो इस प्रकार से आपकी जो भी रीजन है वो आप यहाँ पर टाइप कीजिए और यहाँ पर अमाउंट को टाइप कीजिए या फिर रेफरेंस दीजिए। Purchase में आप माइनस में देंगे और GSTR 2A में आप प्लस में देंगे। अभी हमारा Reconciliation कंप्लीट हो चुका है और मान लीजिए आप बाद में इसमें डेटा को ऐड करना चाहते हैं, जैसे कि मान लीजिए आपका Purchase का डेटा बड़ा है तो आप यहाँ पर जो भी आपका डेटा बड़ा है वो यहाँ पर ऐड कर दीजिए और बाद में ये जो फॉर्मूलाज है इसको डिलीट कर लीजिए और एक बार दोबारा फॉर्मूलाज को लगा लीजिए। आपके जो रिमार्क है वो वैसे के वैसे रहेंगे, मतलब इतने डेटा को आपको रिकंसाइल करने की जरूरत नहीं है, लेकिन नीचे वाला डेटा है उसको आप बाद में रिकंसाइल करेंगे। लेकिन GSTR 2A में उस तरह से नहीं होगा, क्योंकि हमारा GSTR 2A जो होता है वो बाद में भी अपडेट होता है। मतलब ये जो हमने रिकंसाइल किया है उसी मंथ में भी हमारा डेटा ऐड हो सकता है, क्योंकि कई पार्टीज है वो लेट GSTR 1 फाइल करते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको फ्रेश GSTR 2A Download करना है। जैसे कि मान लीजिए मैं इसी डेटा को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पर टोटल तक कंट्रोल सी, और यहाँ पर मैं न्यू शीट को क्रिएट कर देता हूँ कंट्रोल एन, और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। और मान लीजिए ये जो दो Invoice है वो हमारे GSTR 2A में ऐड हो चुके हैं, इसका Invoice नंबर 1 है और इसका Invoice नंबर 2 है। तो इस तरह से नया GSTR 2A Download करने के बाद आप यहाँ पर फॉर्मूला लगाएंगे इज इक्वल टू Concatenate टैब, यहाँ पर GST number comma invoice number bracket close enter, और इसको कॉपी करके मैं नीचे तक पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद इस कॉलम में मैं न्यू लिख देता हूँ, इंटर, और यहाँ पर वी लुकअप लगाता हूँ is equal to V L tab. अभी लुकअप वैल्यू में मैं इस Concatenate को सिलेक्ट कर देता हूँ, एफ फोर प्रेस करता हूँ, कॉमा। अभी यहाँ पर टेबल एरे तो मैं ओल्ड GSTR 2A में आता हूँ और यहाँ पर ये जो Concatenate का कॉलम है इसको मैं पूरा सिलेक्ट कर देता हूँ और यहाँ पर देखिए डॉलर साइन पहले से लग चुकी है तो हमें दोबारा लगाने की जरूरत नहीं है, कॉमा। यहाँ पर कॉलम इंडेक्स नंबर, तो हमारे पास एक ही कॉलम है तो मैं यहाँ पर वन प्रेस करता हूँ, कॉमा, एग्जैक्ट मैच के लिए जीरो, ब्रैकेट क्लोज और इंटर। अभी मैं इसको कॉपी करके पूरा नीचे तक पेस्ट कर देता हूँ, कंट्रोल वी। अभी मैं यहाँ पर फिल्टर लगा लेता हूँ, कंट्रोल शिफ्ट एल। अभी यहाँ पर देखिए हमारे पास जो दो Invoice न्यू है मतलब ऐड हुए हैं वो यहाँ पर हैशटैग एन ए दिख रहे हैं, मतलब ये जो यूनिक रेफरेंस आईडी है वो यहाँ पर ओल्ड GSTR 2A में मैच नहीं हो रहा है, मतलब ये जो है वो हमारे पास न्यू Invoice है। तो हम इसको सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर हैशटैग एन ए और इसको कॉपी करेंगे हम यहाँ पर टोटल तक, कंट्रोल सी, और यहाँ पर इसके नीचे हम पेस्ट कर देंगे, कंट्रोल वी। उसके बाद यहाँ पर जो हेडिंग है इसको हम डिलीट कर देते हैं और यहाँ पर उसी प्रकार से हमारे जो ओल्ड फॉर्मूलाज है इनको डिलीट करके हम यहाँ पर टोटल रेंज को फॉर्मूला लगाएंगे। यहाँ पर आपकी जो रिमार्क है वो वैसे के वैसे रहेंगे, मतलब आपके पास ये जो ओल्ड डेटा है वो ऑलरेडी रिकंसाइल है, आपके पास जो न्यू डेटा है उसको आपको रिकंसाइल करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप अपने GSTR 2A को अपने Purchase register से कम समय में रिकंसाइल कर सकते हैं। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, या फिर ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप मुझे व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। Thank you everyone. ये वीडियो आपको कैसा लगा ये जरूर मुझे कमेंट करके बताइए और इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.